इंसान में प्रतिभा नाम की एक चीज होती है, यहां ऐसी एक शमता है, जो प्रकृती के लाखों वर्षों का काम सुभा से दुपार तक कर सकती है, अगर जरूरी कोशिश की जाए, तो आप जागरूपता से ऐसा कर सकते हैं, अगर जरूरी स्थिती बनाई जाए, तो उस व् बड़ी कोई फर्क नहीं पड़ता, मनुष्य अपने हर काम में सफल होना चाहता है, जीवन में अनंत दर्वाजे मौजूद हैं, आप बहुत महनती हैं, तो आप कुछ दर्वाजे खोलेंगे, आप बुद्धिमान हैं, तो कई दर्वाजे खोलेंगे, पर आगर आप सफल होना लोगों के लिए इतना जटिल हो जाता है, कि वो सफलता क्यों चाहते हैं, ये आम तोर पर वो बिलकुल भूल जाते हैं, और वो सफलता के सिध्धान्त बुर्णा शुरू कर देते हैं, हर तरह के सिध्धान्त, जैसे सफलता क्या होती है, क्या मैं चुटकुला आप बहुत गंभीर दिख रहे हैं भारत में एक आदमी था शंकरन पिल्लाई अच्छा ये जॉन स्मिथ की तरह है उनका बेटा अमेरिका आया जाहिर है एक भारती युवक यानि वो एक सॉफ्ट्वियर इंजिनेर था वो टेकसेस गया और वहां काम करने लगा फिर उसे एक अमेरिकी महिला से प्यार हो गया वो परिशान हो गया क्योंकि भारत में ऐसा प्रेम अपराध है वो परिशान हो गया फिर उसने अपनी मा को बताया फिर माने पिता को बताया और पिता फट पड़े वो उन्हें समझाने के लिए घर गया, पर बात नहीं बनी क्योंकि भारत में कोई शादी करना चाहे तो लोग उसके परिवार की 500 पुष्टे जाचते हैं वो उस व्यक्ती के वंच की शुद्धता देखते हैं जिससे आपकी शादी होगी तो अमेरिका की एक गोरी महिला आप उससे कैसे शादी कर सकते हैं हम उसका वंच नहीं जानते, वो कहां से आई है, उसका वंच क्या है, दा-दा-दा-दा-दा तो वो समझा नहीं पाया और वापस आ गया और उसे फिर से प्यार हो गया और वो आगे बढ़ गये उनका एक बेटा हुआ और उसकी तब की तस्वीर थी जब वो पैदा हुआ था और पत्नी रोजाना अपने छोटे बेटे की तस्वीर फेस्बुक पर अपलोड करती थी छोटा सा बच्चा बड़ा हो रहा था वो बेटे को त्याक चुका था पर पोते की बात अलग होती है धीरे धीरे एक दो साल में उसे इस छोटे बच्चे से प्रेम हो गया जिसे उसने देखा थक नहीं था फिर लोग अमेरिका से उसके पास आने लगे अरे आपने अपने पोते को नहीं देखा? ओ, आप उसे जरूर देखिए वो आपके जीवन का फल है धीरे धीरे उसे इच्छा हुई फिर उसने तै किया वो अपने बेटे का चैरा नहीं देखेगा पर अमेरिका जाकर सिर्फ पोते को देखेगा और उस गोरी औरत को तो बिलकुल नहीं देखेगा फिर वो अमेरिका गया और उसे एक साथ साल का उर जवान युवा लड़का मिला वो एक फार्म में रह रहे थे वो यहाँ वहाँ कुछ करता रहता था उसे इस छोटे साथी से गहरा प्रेम हो गया फिर एक दिन वो लड़का बोला दादाजी आओ मैं आपको तीर अंदाजी सिखाता हूँ वो उस लड़के के साथ फार्म में गया और वहाँ उसने आठ लक्ष देखे वो सभी तीर बिलकुल निशाने पर थे शंकरन पिल्ले ने ये देख कर सोचा अरे ये मेरा पोता है उसे भारत के सभी महान तीर अंदाज याद आ गए अर्जुन और एकलव्य और उसे भविश्य दिखा ओलंपिक स्वर्ण पदक आस्मान से गिर रहे थे फिर उसने पूछा तुमने कहां से तीर चलाया लड़का बोला बीस गच से क्या बीस गच की दूरी से तुमने सभी तीर निशाने पर मारे हैं तुमने ये कैसे किया फिर लड़का बोला दादा जी मैं तीर पहले मारता हूँ और फिर निशान बना देता हूँ तो सफलता से जुड़े ये सिध्धान्त रुकावट बन सकते हैं और मैं लगातार ऐसे लोगों के साथ रहा हूँ वो एक हद तक सफलता पा चुके हैं पर उनका जीवन उनकी सफलता के सिध्धान्त में फिट नहीं हो रहा है और वो ढाचा टूट रहा है पर उन्हें लगता है कि कुछ गलत है कुछ गलत नहीं है वो बस बहतर हो रहा है स्थितियां उन्हें आगे बढ़ा रही है पर उनके सिध्धान्त तूट रहे है तो वो अपनी सफलता से दुखी है आपको कई लोग ऐसी चीजों से गुजरते हुए दिखाई देंगे अगर सफलता की बात करें तो मुझे यकीन है कि आपके पास योजनाएं होंगी कि जीवन में सफल कैसे होना है हम आपकी योजना है योजना ठीक है योजना अच्छी होकर भी एक उल्जन हो सकती है क्योंकि आप आज जो जानते हैं उसी से योजना बनाते हैं योजना किसी अंजान चीज़ पर आधारित नहीं होती आपकी योजना यानी आज को बढ़ा चड़ा कर कल की कलपना करना अभी आप यहां एक स्तर पर हैं आपकी योजना ये होती है कि ये इतने वर्षों में दस गुना होना चाहिए या सौ गुना या लाग गुना हो जाए पर योजना यानी आज की स्थिती को बढ़ा चड़ा कर की गई कलपना शायद इसके पीछे कोई तर्क हो शायद आप उससे जुड़ी चीज़ें समझते हों पर मूल रूप से आप आज की ही बढ़ा चड़ा कर कलपना करते हैं यानी कई माइनों में वो सभी संभावनाएं खत्म हो जाती हैं जो अभी आपके अनुभव में नहीं हैं आपने पेंसिलवेनिया की बाढ़ के बारे में सुना पेंसिलवेनिया में बाढ़ आती है आपको पता है एक बार एक बड़ी बाड आई और एक शहर में पानी इतना उपर उठा कि घर डूबने लगे तो दो छोटे लड़के अपने घर की छट पर चड़कर बैठे थे फिर उन्होंने अपने घर के सामने एक टोपी को उपर नीचे होते देखा एक ने पूछा वो टोपी उपर नीचे क्यों हो रही है दूसरा बोला चिंता मत करो वो मेरे पिता जी है कल उनका मेरी माँ से जगड़ा हुआ था और उन्होंने प्रण लिया था नरक्या उचा पानी मैं लॉन जरूर काटूँगा तो योजनाय परिशानी बन सकती है योजनाय बनाना अच्छा है पर ज्यादा जरूर ये है कि एक उदेश्य हो अगर उदेश्य है तो योजनाय बनती जाएंगी योजनाय फेल होंगी और फिर नहीं योजनाय बनेंगी जो होनाय होगा आप एक उदेश पर टिके रहें तो बाकी चीजें उस उदेश की मदद करेंगी पर अगर आप किसी योजना पर टिके रहेंगे तो वो योजना खुद एक रुकावट बन सकती है योजना संभावना भी है योजना बना कर रखना ठीक है लेकिन आपको योजना को थोड़ी दूरी पर थाम कर रखना चाहिए आपको योजना से अपनी पहचान नहीं जोडनी चाहिए सफलता की प्रक्रिया देखिए मूल रूप से सफलता की चाह हर इंसान में होती है आप उसमें थोड़ी आग डाल कर उसे अपना जुनून बना सकते हैं लेकिन अगर ये आपके अंदर की एक जरूरत बन जाती है कि ये आपको सफल हो नहीं है वरना आपको बहुत दुख होगा तो फिर आप दिककत में पढ़ने वाले हैं एक गंभीर दिककत हमारे जुनून जहर बन सकते हैं अगर हम उन जुनून के सफल नहीं होने पर नाराज होने लगें तो जहर बनने से मेरा मतलब है कि आज ये दिखाने के लिए काफी मेडिकल और वैग्यानिक सबूत हैं कि नाराज होने पर जब आप किसी चीज से गुस्सा होते हैं या चिड़चिड़े होते हैं तो आज डॉक्टर चेक कर सकते हैं हम आपका खून लेकर ये देख सकते हैं कि आप अपने सिस्टम में जहर डाल रहे हैं ये वो जहर है जो आप पीते हैं पर दूसरे के मरने के उमीद करते हैं जीवन ऐसे नहीं चलता अगर आप जहर पीएंगे तो आप मरेंगे यही ठीक है यही ठीक है है ना आप जहर पीएंगे तो आपको मरना चाहिए मैं जहर पीकर उसे मारना चाहता हूँ ऐसा नहीं होता तो ऐसी भावनाएं हमारी क्षमता को छीन लेती हैं देखिए, इनसान में प्रतिबहनाम की एक चीज होती है हर इनसान में होती है वो उसे जीवन में कभी न कभी चूता है पर प्रशन ये है कि आप उसे कितनी बार चूते हैं यही प्रशन है आप अपने जीवन में एक बार चमके, ये काफी नहीं है, आपको हर समय चमकते रहना चाहिए, है ना? प्रतिभा क्या होती है? इसे समझने के कई तरीके हैं, पर सबसे आसान तरीक ये है, कि हम हमेशा तारकिक विचारों को ही बुद्धी मानते हैं, नहीं, तारकिक विचार शायद अगले 25 वर्षों में बेकार हो जाएगा, क्योंकि तब शायद आपका कम्प्यूटर हर तरह के तरकिक विचार पैदा करने के काबिल हो जाएगा, आपसे कहीं बहतर और कहीं ज्यादा तेज, तो प्रतिभा को छूना यानि अपने अंदर मौजूद बुद्धी का दूसरा आयाम छूना, आपने नाश्टे में क्या खाया? देखिए, उन्होंने मुर्गी खाई, दो पह एक मुर्गी इनसान कितने समय में बनती है, तो वो लाखो वर्षों की बाते करते हैं, यहाँ यह दुपहर में ही मुर्गी को इनसान में बदल रहे हैं, तो यहाँ एक बुद्धी और ख्रमता है, जो प्रकृति के लाखों वर्षों के काम को बस दुपहर में ही कर सकती है, बस ये है कि ये बुद्धी अचेतन स्थिती में है अगर कोशिश की जाए तो आप हर अचेतन प्रक्रिया को एक जागरुक प्रक्रिया में बदल सकते हैं जागरुकता में अगर इस बुद्धी की एक बूंद भी आपको मिल जाए तो अचानक जीवन एक जादू की तरह चमक उठेगा जो काम लोग मुश्किल से करते हैं वो आपके लिए आसान होगा अब जब मैं बुद्धी कहता हूँ तो लोग हमेशा ये सोचते हैं अगर मैं लोगों से पूछूं कि बुद्धी कहा है तो सभी हमेशा यही कहेंगे है ना वो ये या ये या ये या ये या ये नहीं कहेंगे पर आपके शरीर की एक कोशिका आपके दिमाग से कहीं ज्यादा काम कर रही है डिने का एक अनू एक मिनिट में इतने लाखों काम कर रहा है कि आप कभी समझ ही नहीं सकते हाया न, तो योग में या योग विज्ञान में हम कभी भी किसी चीज़ को मन नहीं मानते मन जैसी कोई चीज़ नहीं होती एक भौतिक शरीर है और एक मानसिक शरीर है शरीर से सोचना, सीखना होगा ये एक छोटा सा सेशन है अभी ये बात नहीं करनी चाहिए अभी इस सत्र से पहले कोई कहता है सद्गुरू इस इमारत की योजना बनानी है क्योंकि हम सब कुछ खुद करते हैं अब यहां से जाने से पहले मेरा बिल्डिंग प्लान तयार होगा वो अभी यहीं बनेगा क्योंकि मेरे दिमाग में 12 से 14 चैनल वाकई चलते रहते हैं सिर्फ दिमाग में ही नहीं शरीर से भी सोचा जा सकता है आप शरीर से सोचना सीख लें तो कभी सिरदर्द नहीं देगा यह सबसे अच्छी बात है इतनी जिम्मेदारियां है और कई चीज़ें एक साथ चल रही है तो क्या तनाम नहीं होता? बिल्कुल नहीं होता क्योंकि आप अपने एक गहरे आयाम का इस्तिमाल कर रहे हैं और सभी कर सकते हैं यह आयाम सभी में हैं शायद आपके तरक कस्तर किसी दूसरे से कम हो सभी की तारकिकता अलग-अलग होती है पर हर इनसान अगर आप एक गाजर खाते हैं तो उसे पचा सकते हैं यानि आप में बुद्धी का एक और आयाम है हाँ? अगर कोई व्यक्ति ऐसी स्थिति बनाए कि सिस्टम के अंदर जो भी है वो आपके लिए उपलब्ध हो तो ऐसे व्यक्ति का सफल होना तय है कि सिस्टम के अंदर जो भी है